नमस्कार दोस्तों, S N electrical academy के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, कुछ टॉप लेवल के हमने इस वीडियो में electrical ट्रेड थियरी के क्वेश्चनों को इंक्लूड किया हुआ है। एंड तक वीडियो को देखिएगा, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। प्रीवियस ईयर में आए हुए क्वेश्चनों को ही इसमें हम इंक्लूड किए हुए हैं। साथ ही साथ वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों में भी वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा। साथ ही साथ जो भी स्टूडेंट चैनल पे पहली बार होंगे प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेंगे। तो चलिए प्यारे साथियों, आप सब स्क्रीन पर पहले नंबर क्वेश्चन को देख पा रहे होंगे। पहला नंबर क्वेश्चन जो है इसमें है कि हथौड़ा मूलतः एक प्रवर्धक होता है। हथौड़ा किस प्रकार का प्रवर्धक होता है? तो हथौड़ा कहीं पर भी किसी भी पार्ट पे जब हमें चोट देनी रहती है तो वहाँ पे हम हैमर का प्रयोग करते हैं। तो वहाँ पे हमने क्या लगाया, एक प्रकार का फोर्स लगाया, बल लगाया। तो हथौड़ा मूलतः एक प्रकार का बल टाइप, फोर्स टाइप प्रवर्धक होता है। तो option number A, sorry option number B बल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, अगला जो क्वेश्चन है प्यारे साथियों, अगले क्वेश्चन में सेकंड नंबर कि शैथिल्य हानियां इनमें से किस पर निर्भर नहीं करती है। कहा है कि नहीं करती है शैथिल्य हानियां। शैथिल्य हानियां को हम इंग्लिश में हिस्टेरिसिस लॉस कहते हैं और इसे डब्ल्यू एच से रिप्रेजेंट किया जाता है और इसका फार्मूला जो होता है W H equal to eta B M के power one point six F into V होता है। ईटा जो होता है ये हिस्टेरिसिस कांस्टेंट, जिसे हम स्टेनमेज कांस्टेंट भी बोलते हैं, और यह फार्मूले को स्टोनमेज ने ही दिया था तो इसका नाम स्टेनमेज कांस्टेंट ईटा को भी बोलते हैं। बी एम जो है मैक्सिमम फ्लक्स डेंसिटी है, एफ जो है फ्रिक्वेंसी है और वी जो है इस कोर का आयतन है। तो देखिए यहाँ पे हिस्टेरिसिस हानि को हम कह रहे हैं कि डब्ल्यू एच है, यानी हिस्टेरिसिस लॉस को हम डब्ल्यू एच से रिप्रेजेंट करते हैं। तो यहाँ देख रहे हैं कि मैं इसके समानुपाती में तो सब ये पैरामीटर्स आएंगे। तो यहाँ पे बी एम जो है मैक्सिमम फ्लक्स घनत्व भी हिस्टेरिसिस हानि पर डिपेंड कर रहा है, फ्रिक्वेंसी भी कर रहा है और इस कोर का आयतन भी कर रहा है। ऑप्शन ए में दिया है कि अधिकतम फ्लक्स घनत्व, तो ये अधिकतम फ्लक्स घनत्व बी एम है ना, तो ये कर रहा है। पूछा है कि नहीं कौन है। अब देखिए अगला, पदार्थ का आयतन तो भी तो आयतन ही है ना, ये ध्यान रखिएगा, वोल्टेज ये नहीं है, आयतन है, तो ये भी कर रहा है। डी में दिया है आवृत्ति, तो यहाँ फ्रिक्वेंसी एफ है ना, तो ये भी तो कर रहा है ना। लेकिन परिवेश का तापमान, कहीं टेम्परेचर का इस फार्मूले में जिक्र नहीं किया गया है, अर्थात इसी परिवेश के टेम्परेचर यानी टेम्परेचर पे ये डिपेंड नहीं करता है लॉसेस। यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा, क्योंकि कह रहा है कि कौन सा नहीं करता है। अगला क्वेश्चन, अगला जो क्वेश्चन है थर्ड नंबर कि एक अस्थाई चुंबक जो सामान्यतः डॉट डॉट सामग्री का बना होता है। अस्थाई चुंबक किस सामग्री का बना होता है, यही आपको आंसर करना है। तो ध्यान दीजिएगा, अस्थाई चुंबक में हम ऐसे मैग्नेट का प्रीफर करते हैं जिसकी चुंबकशीलता हाई से हाई हो और साथ ही साथ उसका निग्रह बल जो होता है, जिसे हम कोर्सिव फोर्स भी बोलते हैं, वह भी हाई होना चाहिए। तो यहाँ पे प्रीफरेंस के तौर पे पहले प्रीफरेंस दिया जाएगा हाई निग्रह बल यानी हाई कोर्सिव फोर्स को प्रीफर किया जाएगा। ऑप्शन ए में दिया है चुंबकशीलता, लेकिन ऑप्शन बी में देखिए यहाँ पे दिया है उच्च निग्रह बल, तो यहाँ आंसर हम करेंगे उच्च निग्रह बल को। अगला क्वेश्चन, अगला जो क्वेश्चन है फोर नंबर कि गेट धारा हटाने के बावजूद एससीआर को ऑन बने रहने की क्षमता निम्नलिखित में से क्या कहलाती है। एससीआर जो होता है ये थायरिस्टर परिवार का सदस्य होता है। अब इस एससीआर का कंडीशंस थोड़ा आप देख लें, इसमें एक्स्ट्रा फैक्ट क्या होंगे वो पी एन पी एन। अब इसमें पहले तो टर्मिनल पूछा जाता है कि एससीआर में टर्मिनल कितने होंगे, पीएन जंक्शन कितने होंगे, लेयर कितनी होगी, डिप्लेशन लेयर कितनी होगी, इसको आप जान लीजिए। पहले तो जानिए कि एससीआर जो होता है ये क्या है, तो सिलिकॉन कंट्रोल्ड रेक्टिफायर होता है। रेक्टिफायर भले इसके नाम में है लेकिन ये थायरिस्टर परिवार का सदस्य माना जाता है। यह यूनिडायरेक्शनल डिवाइस के अंतर्गत आता है। इसका सिंबल्स जो होता है प्यारे साथियों, ये सिंबल्स ऐसे होता है, ये होता है एनोड और ये होता है कैथोड और ये हो जाता है गेट। इसका मतलब हुआ कि इस एससीआर के टर्मिनल कितने हो गए, तीन। कौन कौन, तो एनोड, कैथोड और गेट हो जाएगा। साथ ही साथ ये भी रखिएगा याद कि जो भी इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइस है जिनके टर्मिनल एनोड कैथोड होते हैं ना, वह सदैव यूनिडायरेक्शनल डिवाइस के ही अंतर्गत आते हैं। तो टर्मिनल तो यहाँ पे कितना हो गया, तीन हो गया। अब यहाँ पे पीएन जंक्शन की बात किया जाए तो देखिए एक जे वन यहाँ बनेगा, एक जे वन यहाँ जे टू बन जाएगा और यहाँ एक जे वन बनेगा जे थ्री। तो पीएन जंक्शन की बात किया जाए तो कितने हुए, J one J two J three, तीन पीएन जंक्शन होंगे। अब ये भी याद रखिएगा कि किसी भी डिवाइस में जितने पीएन जंक्शन होते हैं ना, उतने ही डिप्लेशन लेयर भी बनती है।
तो डिप्लेशन लेयर क्या कितनी बनेगी? तीन बनेगी। क्यों? क्योंकि यहाँ पे पीएन जंक्शन तीन है तो डिप्लेशन लेयर भी तीन होगी। लेकिन सिर्फ कहता है कि लेयर कितनी होगी, तो लेयर चार होगी। देखिए एक लेयर, दो लेयर, तीन लेयर और चार लेयर, तो लेयर चार हो जाएगी। अब इसमें याद रखिएगा कि इसको एससीआर को ऑन पोजीशन में जो रखती है वो holding current, sorry latching current होती है, और ऑफ पोजीशन में जो जाता है कंडीशन को इंडिकेट करता है वो होल्डिंग करंट होती है। और लैचिंग करंट का जो मान होता है, लैचिंग करंट का जो मान होता है वो होल्डिंग करंट का लगभग डेढ़ गुना होता है। तो अगर एससीआर को ऑन पोजीशंस में रखा गया है तो वहाँ पे कौन सी करंट आती है, तो लैचिंग करंट आती है। लेकिन अगर ऑफ पोजीशन में है तो वहाँ रिलेशन हो-, होल्डिंग का बनता है। तो यहाँ पे क्वेश्चन जो कहा है कि गेट धारा हटाने के बावजूद भी एससीआर ऑन रहता है, तो ऑन किससे संबंधित है, लैचिंग से संबंधित है। तो यहाँ पे answer number C, option C सही हो जाएगा, लैचिंग करंट। यह अगर यही ऑफ रहता, ऑफ तो होल्डिंग करंट चली आती। तो इसके जितने भी एक्स्ट्रा फैक्ट हैं उसको आप सब जरूर याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन, अगला जो क्वेश्चन है फाइव नंबर, इसमें है कि डीसी श्रेणी मोटर में बल आघूर्ण किस प्रकार परिवर्तित होता है। डीसी सीरीज मोटर का जो टार्क होता है, जिसे हम बल आघूर्ण कह रहे हैं, ये टार्क समानुपाती फाई आई स्क्वायर होता है। यानी डीसी सीरीज मोटर में जो आर्मेचर करंट होती है वो स्क्वायर रूप में होती है, किसके, टार्क के। ये सेचुरेशन से पहले की कंडीशन होती है, मतलब कि डीसी सीरीज मोटर में स्टार्टिंग के समय, मतलब सेचुरेशन से पहले जो टार्क होगा वो आर्मेचर करंट के स्क्वायर के समानुपाती होगा, और सेचुरेशन के बाद जो इसका, आ, टार्क होगा वो आर्मेचर करंट के सिर्फ समानुपाती होगा। ये सेचुरेशन के बाद की कंडीशन है और ये सेचुरेशन से पहले की कंडीशन है। इसीलिए इसका जो ग्राफ बनता है ऐसे, ये सेचुरेशन से पहले का है क्योंकि इसमें करंट देखिए ज-, हाई हो रही है और सेचुरेशन के बाद एक लीनियर ग्राफ बन जाता है। तो डीसी सीरीज मोटर में क्या हुआ, टार्क जो हुआ आर्मेचर करंट के स्क्वायर के समानुपाती हुआ। और ये याद जरूर रखिएगा कि सेचुरेशन के पहले आर्मेचर के स्क्वायर के समानुपाती होता है टार्क, लेकिन सेचुरेशन के बाद जो होता है वह टार्क सिर्फ आर्मेचर करंट के समानुपाती होता है। ऑप्शन यहाँ पे डी करेंगे, देखिए यहाँ दिया है कि आर्मेचर धारा वर्ग होगी किसके, टार्क के बल आघूर्ण के। ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, अगला जो क्वेश्चन है सिक्स नंबर कि ओम का नियम निम्नलिखित में से किस पर लागू होता है। ओम का नियम जो है वो किस सर्किट पे लागू होता है? तो ओम का नियम ये है कि किसी कंडक्टर में फ्लो होने वाली करंट और इसके सिरों पर उत्पन्न होने वाला वोल्टेज आपस में समानुपाती होता है, और यही जब समानुपाती का चिन्ह हटाते हैं तो कांस्टेंट लेते हैं। तो ओम का नियम क्या हुआ कि किसी कंडक्टर में फ्लो होने वाली करंट और इस कंडक्टर के सिरों पर उत्पन्न हुआ वोल्टेज के समानुपाती होता है जब इसकी भौतिक परिस्थितियां कांस्टेंट हो। अब यही समानुपाती का चिन्ह हटाते हैं तो कांस्टेंट लेते हैं, तो क्या लिखेंगे, V बराबर I और यही R होता है। इसी को R बराबर V बाई I भी हम लिख देते हैं और इस रेजिस्टेंस का मात्रक ओम हो जाता है। तो ओम का नियम जितने भी कंडक्टिव मटेरियल हैं इन सब पे लागू होता है, साथ ही साथ एसी प्लस डीसी दोनों पे लागू होता है। इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइसेस जितनी भी हैं, मतलब कहें तो एक्टिव कंपोनेंट्स, उन पे ये लागू नहीं होता है। तो यहाँ पे एसी डीसी के केस में पूछा है तो ओम का नियम एसी और डीसी दोनों पे लागू होगा। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, अगला जो क्वेश्चन है सेवन नंबर, इसमें है कि डीसी शंट मोटर का उपयोग निम्न में से नहीं किया जाता है। दिए गए ऑप्शनों में से आपको चूज करना है कि शंट मोटर का प्रयोग कहाँ नहीं किया जाएगा। अब देखिए, शंट मोटर को कांस्टेंट फ्लक्स मोटर भी कहते हैं। कांस्टेंट मोटर कहते हैं क्योंकि इसमें जो फ्लक्स होता है वो कांस्टेंट होता है और इसका जो टार्क होता है वह क्या होता है, टार्क समानुपाती फाई आई ए हो जाता है। तो यही जब फ्लक्स कांस्टेंट हो जाता है तो टार्क समानुपाती आई ए हो जाता है। अर्थात शंट मोटर के केस में जो टार्क होता है आर्मेचर करंट के समानुपाती होता है और यह कांस्टेंट मोटर के अंतर्गत आता है, मतलब इसकी स्पीड कांस्टेंट होती है, लोड बढ़ने पर थोड़ी सी घटती है, ये कंडीशंस होता है। तो सीरीज शंट मोटर का प्रयोग हम कहाँ करेंगे, तो जितने भी कांस्टेंट स्पीड पर चलने वाले उपकरण होंगे वहाँ पे हम इसको प्रयोग करेंगे। जैसे मैं हम मशीन टूल्स भी दे सकते हैं, लेथ मशीन भी दे सकते हैं, ब्लोअर भी दे सकते हैं, और जो लकड़ी का रांदा मशीन होता है जिसे ऑप्शन में वुड वर्किंग मशीन कहा है, उसी को हम वुड वर्किंग मशीन भी कहते हैं, तो यहाँ पे कर लेंगे। लेकिन पूछा है कि कहाँ नहीं करेंगे, तो देखिए ऑप्शन नंबर बी में कह रहा है कि इलेक्ट्रिक ट्रेन यानी रेलवे इंजन में जो मोटर प्रयोग होती है वो सीरीज मोटर होती है, इसलिए यह option number B electric train में शंट मोटर का उपयोग नहीं किया जाएगा, नहीं पूछा है, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। लेथ मशीन में भी किया जाएगा और मशीन टूल्स में भी किया जाएगा। डीसी सीरीज मोटर का क्या कंडीशन होता है कि उसमें जो टार्क होता है वो आर्मेचर करंट के स्क्वायर के समानुपाती होता है। ये जो कंडीशंस होती है आर सेचुरेशन से पहले होता है और सेचुरेशन के बाद डीसी सीरीज मोटर में शंट वाला ही कंडीशन ये आ जाता है। अभी पिछले क्वेश्चन में हम उसका एक्सप्लेन किए। अब सीरीज मोटर का प्रयोग हम कहाँ पे करेंगे, तो जहाँ पे हमें हाई स्टार्टिंग टार्क की आवश्यकता होगी वहाँ पे प्रीफर करते हैं। Rail engine crane traction work में भरपूर सीरीज मोटर का उपयोग किया जाता है। रेलवे इंजन में कौन सी मोटर होगी, डीसी सीरीज मोटर प्रीफर की जाती है, तो इसको भी आप ज़रूर याद रखिएगा। और डीसी सीरीज मोटर जो होती है यूनिवर्सल मोटर के समान होती है। अगला क्वेश्चन, अगला जो क्वेश्चन है एट नंबर कि सिंगल फेज आपूर्ति से संयोजित सिंगल फेज कुंडली डॉट डॉट चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करती है। सिंगल फेज मोटर में जो मैग्नेटिक फील्ड बनेगा वो कैसा बनेगा, तो आप सबको पता होगा प्यारे साथियों, कभी भी सिंगल फेज मोटरें सेल्फ स्टार्टिंग नहीं होती है। सेल्फ स्टार्ट बनाने के लिए हम उसमें कैपेसिटर डाल करके सिंगल फेज को टू फेज में कन्वर्ट करके सेल्फ स्टार्टिंग बनाते हैं। तो क्यों ये सेल्फ स्टार्टिंग नहीं होती है, तो इसमें ध्यान रखिएगा कि सिंगल फेज मोटरें जो होती है ना, ये इसमें जो मैग्नेटिक फील्ड बनता है, चुंबकीय क्षेत्र बनता है, वो पल्सेटिंग बनता है, स्पंदमान वाला बनता है, तो वो रोटेबल रोटेट नहीं होता है, इसीलिए सिंगल फेज मोटरें घूर्णन नहीं कर पाती हैं। इसका कारण होता है कि सिंगल फेज मोटरों में जो मैग्नेटिक फील्ड बनता है वो पल्सेटिंग बनता है, जिसे हम हिंदी में स्पंदमान बोलते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा। ध्यान रखिएगा, किसी भी मशीन को अगर सेल्फ स्टार्टिंग बनाना है तो हमें दो फेज की आवश्यकता होगी, क्योंकि दो फेजों के अंतर्गत जो मैग्नेटिक फील्ड बनेगा वो रोटेटिंग बनेगा, जिससे मोटर रोटेट कर जाएगी।
वैसे हमारे इंडिया का फेज का जो क्रम होता है वो आर वाई बी होता है और ये परस्पर एक दूसरे से 120 डिग्री के एंगल पर स्थापित होते हैं। कैसे कि अगर एंगल थीटा हम निकालते हैं तो टोटल मैकेनिकल डिग्री 360 होता है अपान पोल। फेज कितने हैं, तीन है, आर वाई बी तीन है तो तीन से भाग देंगे इसमें तो 120 डिग्री हो जाएगा। अर्थात थ्री फेज में प्रत्येक फेज के बीच एंगल कितना होता है, 120 डिग्री होता है। लेकिन अगर दो फेज की बात किया जाए कि दो फेज में प्रत्येक फेजों के बीच कितना एंगल बनता है तो याद रखिएगा प्यारे साथियों 90 डिग्री होता है। अगला क्वेश्चन, अब इसमें देखिए अगर इंडक्शन मोटर है थ्री फेज सेल्फ स्टार्टिंग है, लेकिन थ्री फेज में भी एक सिंक्रोनस मोटर होती है, याद रखिएगा वो सेल्फ स्टार्ट नहीं होती है। अगला क्वेश्चन, अगला जो क्वेश्चन है नाइन नंबर कि एयर कंडीशन की क्षमता निम्नलिखित में व्यक्त की जाती है। एयर कंडीशन जो है एसी है उसकी कैपेसिटी किस में रेटेड की जाती है, तो प्यारे साथियों ये टन में की जाती है। ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा। अगर मोटर की बात करेगा कि मोटर की रेटिंग किस में की जाती है तो मोटर की रेटिंग एचपी में भी की जाती है और किलोवाट में भी की जाती है। इसके बाद यदि जनरेटर की रेटिंग पूछे तो किलोवाट में की जाती है। इसके बाद ट्रांसफार्मर की रेटिंग पूछे तो इसकी रेटिंग के वी ए में की जाती है। इसका बड़ा मात्रक एम वी ए भी लिया जा सकता है, इसमें भी आप बड़ा मात्रक ले सकते हैं। इसके बाद अल्टरनेटर की रेटिंग किस में की जाती है तो ट्रांसफार्मर के समान ही इसकी भी रेटिंग होती है, इसकी भी रेटिंग के वी ए एम वी ए में की जा सकती है। अगला क्वेश्चन, अगला जो क्वेश्चन है टेन नंबर कि किसी विद्युत मशीनरी के लिए विभिन्न भागों को शून्य विभव पर रखने के लिए उन्हें डॉट डॉट करना होगा। अगर कोई मशीन है या मेटल बॉडी है, उसको हम मेटल बॉडी को आ, अगर लगातार मशीन चलती रहे तो फिर उसका इंसुलेशन डैमेज होकर के जो उसमें लीकेज करंट फ्लो होती है तो उससे प्रोटेक्शन हम कैसे देंगे, तो सभी मशीनों के मेटल बॉडी को हम ग्राउंड कर देते हैं, जिसे हम भूसंपर्कन हिंदी में बोलते हैं और अंग्रेजी में इसे अर्थिंग करते हैं। तो ऐसा होता है कि लगातार मशीन जब चलती है तो उसका इंसुलेशन डैमेज होता है तो वह कुछ लीकेज करंट उसकी मेटल बॉडी को फ्लो होने लगती है। तो वहाँ पे जो काम करने वाला ऑपरेटर होता है, अगर उसके संपर्क में आता है तो क्षति हो सकती है। इसीलिए उस मशीन की मेटल बॉडी को ग्राउंड कर दिया जाता है, अर्थात उसका विभव शून्य कर दिया जाता है। रीडिंग तो दिखाएगा, लेकिन जब ऑपरेटर उसके संपर्क में आएगा तो तुरंत वह जो लीकेज करंट है, फॉल्ट करंट है, वो ग्राउंड हो जाएगी और ऑपरेटर सेफ हो जाएगा, साथ ही साथ मशीन भी सेफ हो जाएगी। तो हम बचाने के लिए क्या करते हैं, भूसंपर्कन यानी अर्थिंग करते हैं। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो प्यारे साथियों, इस वीडियो में हम इतने ही क्वेश्चन को रखते हैं। साथ ही साथ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों में भी ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूर आप शेयर कीजिएगा। साथ ही जो भी चैनल पे पहली बार होंगे प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेंगे, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लेंगे ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए इस वीडियो में बस इतना ही, तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching this video.